हेलो फ्रेंड्स, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 28 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके क्वेश्चंस का उत्तर करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका सवाल इस प्रकार है, ये विवाह के विषय में जानना चाहते हैं कि इनकी विवाह के योग कब तक आ रहे हैं और आगे का जीवन कैसा रहेगा, कितने धन कमा पाएंगे, उन सारे विषयों पे इनको जानकारी चाहिए। तो सारे विषयों पे आपको उत्तर मिलेगा। तो सबसे पहला सवाल इनके विवाह को लेके चलते हैं, वो क्या चीज़ें बता रही हैं। देखो, सबसे पहले चीज़ दो तीन तीन चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा। शुक्र, बृहस्पति और आपकी चंद्रमा, ये तीन मूल ग्रह हैं आपके विवाह के सुख को देखने के लिए, ये मूल ग्रह हैं। इससे ही देखा जाता है कि आपके विवाह कब तक आ रही हैं और विवाहिक जीवन आपका कैसा रहेगा और कैसी लाइफ पार्टनर मिलेगी। तो मैं इनके हथेली के माध्यम से देखना चाहूँगा, बताना चाहूँगा कि एक हल्की अमाउंट में विवाह रेखा मुझे फील हो रही है। यहाँ पर तकरीबन ये तीस मिसाल में है और आपके शुक्र और चंद्रमा में काफ़ी प्रधानता है। तो क्या है ना, विवाह आपकी होगी ज़रूर, लेकिन थोड़ा वो डीलेपन आ रहा है, वो तीस वर्षों तक आ रहा है। दो वजह हैं डीले होने का, एक आपकी बृहस्पति। तो अगर विवाह रेखा मिसिंग रहे, बृहस्पति एकदम दबाव में रहे, चंद्रमा एकदम एकदम डैमेज रहे, तो विवाह तो होती ही नहीं है। लेकिन अगर ये आपकी चंद्रमा, शुक्र और साथ साथ विवाह रेखा और बृहस्पति मीडियम में भी होना तो विवाह होती है। शुक्र चंद्रमा तो ओवरबोल्ड आपके हथेली पर, और विवाह रेखा भी आ रही है समझ में, और बृहस्पति मीडियम में, तो ये डिले कर रही है शादी, लेकिन होगी ज़रूर। अब पत्नी की स्थिति कैसी रहेगी वो आपके शुक्र से दिखा रही है कि केयरिंग होगी आपके लिए। और चूंकि विवाह रेखा के साथ कोई एडिशनल लाइनें नहीं है और कोई विशेष लव मैरिज के इंडिकेशंस नहीं है, तो अरेंज मैरिज होने के प्रबल चांसेस बन रहे हैं। और उसके बाद मैं एक चीज़ देखूं तो आपकी बृहस्पति, तो बृहस्पति पर कुछ ऐसी लाइनें ये वाली भी बन रही है, ये भी थोड़ी बहुत पारिवारिक टेंशन्स को इंडिकेट करती हैं। तो कभी-कभी क्या होता है ना, पारिवारिक टेंशन्स इतनी हो जाती हैं कि विवाह में वो भी डिले कर देती हैं, क्योंकि चीज़ें कुछ समझ में नहीं आती, पारिवारिक स्थिति अच्छी नहीं होती है। तो यहाँ से भी एक इंडिकेशंस आ जाता है कि विवाह में वो परेशानी आती है। तो इसका रीज़न क्या था बोलने का। अब देखो, आपके परिवार में बृहस्पति आपकी वीक है, तो बचपन से ही आपने पारिवारिक समस्याएं को देखा होगा, बचपन से ही। उसमें क्या होता है ना कि आपके घर वाले आपको सपोर्ट नहीं कर पाते हैं, तो वहाँ से भी अगर अरेंज मैरिज होने के योग बनते हैं ना, तो कहीं ना कहीं लॉजिकल सोचो तो कहीं ना कहीं वो डीलेपन आ जाएगा, क्योंकि आपको जब सपोर्ट ही नहीं मिलेगा तो डीले तो ऑब्वियस सी बात होगा। पारिवारिक टेंशन रहेगी तो कौन पिताजी अपने बेटी को देना पसंद करेंगे, सोचने वाली बात है। लव मैरिज तो है नहीं, अरेंज मैरिज होने के योग प्रबल आ रहे हैं आपके हथेली के माध्यम से, क्योंकि यहाँ से भी कुछ रेखाएं अगर बनती हैं तो वो भी कहीं ना कहीं आपके रिलेशनशिप या आपके जीवन में लव होने के इंडिकेशंस या रिलेशनशिप बनने के इंडिकेशंस को इंडिकेट करती हैं। तो वो चीज़ें तो मैं नहीं देख पा रहा हूँ आपके हथेली के माध्यम से, तो कहीं ना कहीं ये परेशानी वाला सबक है। लेकिन चिंता ना करें, शादी आपकी होगी ज़रूर, क्योंकि बृहस्पति और चंद्रमा ये बहुत ही अच्छे अमाउंट में बैठा है। तो जब इसकी स्थिति आपकी हथेली पर अच्छी होती है तो एक नहीं सौ केस में मैंने देखा है कि विवाह होता है, डिले ही हो, बत्तीस में हो, तीस में हो, कभी-कभी पैंतीस में भी होता है, लेकिन विवाह होता ज़रूर है, निश्चिंत रहे। तो अब इनका मैं दूसरा क्लियर पिक लाता हूँ, इसमें थोड़ी सी मुझे क्लियरेंस में प्रॉब्लम लग रही है, ये रही। अब इनका अगला क्वेश्चन था आगे का जीवन कैसा रहेगा, आगे जीवन में क्या कर पाऊँगा। तो मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, आपकी थंब बहुत ही स्ट्रांग थंब है, ये कोई नॉर्मल थंब नहीं है, ये बहुत स्ट्रांग थंब है। कितनी हाइट ली हुई है, कितनी ज़्यादा लेंथ है इसकी, फर्स्ट सेकंड दोनों स्ट्रांग, डिज़ायर्स प्लस इच्छा शक्ति दोनों प्रबल, और एक खड़ी लाइन है। तो क्या है ना, अपने जीवन में आप जो भी हो, जो भी हो अपने दम पर हो, किसी का आपको हेल्प नहीं मिला होगा आपके जीवन काल में, अपने दम पे आप इस्टेब्लिश, क्योंकि एक ही लाइन है। तो ये बेसिकली आपकी अपनी सेल्फ इंडिपेंडेंसी, सेल्फ कमाई को दर्शा रही है। डिज़ायर्स की लाइनें हैं, सोच बहुत ज़्यादा है, लेकिन क्या है हल्की सी कम मांसल है, तो थोड़ी बहुत परेशानी आपके जीवन में आ सकती है यहाँ पर अगर कम दबा हुआ फील हो तो। आपके वैल्यू मान सम्मान के प्रति थोड़ी सी इच्छा अपनी सम्मान की रक्षा करने में समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। फिर देखो इनकी हथेली पर मैं दिखाऊं तो समझदारी की लुक बहुत ही अच्छी बन रही है। स्क्वायरिस पाम है, चौड़ाई ली हुई पाम है, स्टार्टिंग फेज स्ट्रगल भरा रहता है, लेकिन आगे की जीवन ये लोग अपने दम पर बहुत कुछ अचीव करते हैं। मेहनत कश पाम है, क्योंकि देखो ग्रहों में स्ट्रेंथ अच्छी है, बस अगर इस पाम को आप देखोगे ना, छुओगे ना, तो बहुत थोड़ा सा आपको हार्ड फील होगा। तो हार्ड वो तो मुझे पिक में ही समझ में आ रहा है। हार्ड का मतलब क्या होता है ना कि इंसान जितना मेहनत करेगा उतना कमाएगा, मेहनत नहीं करेगा तो कमाई नहीं होगा। लेकिन हाँ, अगर भाग्य रेखा स्मूथली चल जाए इस पाम पे और साफ़ सुथरा हथेली हो तो ऐसे लोग एक मीडियम स्तर का कमाई ज़रूर करते हैं आगे चल के, लेकिन स्ट्रगल जीवन में दुनिया से बाहर रहता है, याद रखना। ऐसे लोग बहुत स्ट्रगल करते हैं, लेकिन समझदारी है तो फिर उनको ये चीज़ का एहसास नहीं होगा, ये लोग कर लेंगे, इन लोगों को परेशानी की समझ की परेशानी होगी भी नहीं, इन लोगों को फ़र्क भी नहीं पड़ेगा स्ट्रगल से, ये लोग ईजी वे में कर भी लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर देखो इनकी फिंगर्स, तो इनकी फिंगर अच्छी खासी लेंथ ली हुई है और मोटी है, तो ऐसी स्ट्रेंथ वाली इंडिकेट करती है। ऐसे लोग में अच्छा खासा स्ट्रेंथ होता है, इसमें कहीं कोई प्रकार के संदेह वाली बात नहीं है। और उसके बाद बृहस्पति थोड़ी छोटी है, सूर्य भी तकरीबन बड़ी है, तो हिम्मत रहेंगे, इसमें कोई कहीं डाउट वाली बात नहीं है। अब इनकी एक चीज़ मैं आपको बताऊं तो इनकी शनि फिंगर, इनकी शनि फिंगर लंबी है तो मेहनती हंड्रेड परसेंट और कोई शूड़ी लाइन नहीं है। तो क्या है ना, इंसान के जीवन में थोड़ी तकलीफ़ें रहती है। तकलीफ़ें क्या रहती है ना, कोई भी चीज़ अचीव करने के लिए ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है इनको, कोई भी चीज़, छोटी से छोटी चीज़ भी। शन लाइन आपकी स्मूथनेस को, आपकी कम मेहनत में आपकी कामयाबी को भी इंडिकेट करती है, आपकी वैल्यू मान सम्मान सत्कार को भी इंडिकेट करती है। तो अगर ये मिसिंग हो जाए आपकी हथेली पर ना, तो थोड़ा सा आपको कोई भी चीज़ पाने के लिए ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है। फिर आप देखो तो इनकी हथेली पर मैं दिखाऊं तो लगभग बुध फर्स्ट बैलेंस तक पहुंच रहा है, तो इच्छा शक्ति प्रबल, साथ साथ इनकी कम्युनिकेशन स्किल बहुत ही ज़्यादा उम्दी, बहुत ज़्यादा उम्दा। शनि फिंगर लंबा है तो मेहनती होंगे नो डाउट।
फिर इनके देखो बृहस्पति बृहस्पति में यहाँ से दबाव तो पारिवारिक टेंशन रहेंगी पच्चीसवें वर्ष के बाद, कोई ना कोई ज़्यादा पारिवारिक टेंशन आने के इंडिकेशंस हैं और इनकी हार्ट लाइन माइंड रेखा अलग है तो ये इंडिपेंडेंट सोच के होंगे। पूरी तरह बृहस्पति पे नहीं आ पाई तो इनकी इंडिपेंडेंट सोच को इंडिकेट कर रही है, लेकिन हाँ रिलेटिव से इनका अच्छा खासा संबंध नहीं होगा, नॉर्मल स्तर का वैल्यू मान सम्मान इनको जीवन में मिल जाएगा। और मैंने स्टार्टिंग में बता दिया कि मेहनत कश में जितना मेहनत करेंगे उतना कमाएंगे। यहाँ से दबाव है तो क्या ना बेसिकली ऐसे लोग काफ़ी ज़्यादा मेहनती होते उभार है तो तकरीबन फोर्टी परसेंट के राउंड फल मिल जाएगा। लाइन ऑफ एजुकेशन और बेसिक नॉलेज होगी। सन लाइन में कोई डेवलपमेंट नहीं है तो क्या है ना व्यक्ति को कोई भी चीज़ अचीव करने के लिए ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है। थोड़े से एमलेस कभी कभी हो सकते हैं। इनके जीवन का मुख्य लक्ष्य होता है कमाऊँ खाऊँ कुछ आगे बढ़ जाऊँ, ठीक है, लेकिन कुछ विशेष वाला ये नहीं होता कि जॉब के प्रति काफ़ी इंटरेस्ट, इन सब के प्रति इनको ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं होता। ऐसे लोग प्राय केसेस में प्राइवेट जॉब करते हुए नजर आते हैं। और सनलाइन मिसिंग का एक साइड इफेक्ट भी मैं आपको बताऊं तो इन लोग को थोड़ी जस की प्राप्ति में कमी आती है। इनकी जुपिटर सनलाइन दोनों की स्थिति वही बता रही है। किसी के लिए कुछ कर देंगे लोग इनका नाम नहीं लेंगे, लेकिन लेकिन निश्चिंत रहें, आगे चल के ये कभी भी डेवलप कर सकता है, इसकी कोई भी गारंटी नहीं है। आप डेडिकेटेड हो जाओगे, आपके जीवन में अच्छी चीज़ें आने लगेंगी तो ये डेवलप कर जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। शन बुध की पोर्शन ठीक है तो नॉर्मल सर का वैल्यू मान सम्मान, समझदारी तो ज़रूरत से ज़्यादा अच्छी है। इंसान हर एक चीज़ को समझने वाला होता है और समझ के कार्य करने वाला होता है। फिर देखें इनकी हथेली पर मैं दिखाऊँ तो इनकी दोनों मंगल अच्छी अवस्था में, तो एनर्जी वाइज निसंदेह बहुत ही ज़बरदस्त एनर्जी ऐसे लोगों में खतरनाक खतरनाक रहती है, एकदम दिन को दिन नहीं रात को रात नहीं समझते, एनर्जेटिक रहते हैं। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बताऊं तो ईश्वर ने आपको एक वरदान दिया, आपकी कभी कोई स्वास्थ्य की समस्या विशेष आपको नहीं परेशान करेगी। उसके बाद देखो अब हल्का फुल्का आपकी लापरवाही से हो जाए तो उसकी कोई गारंटी नहीं है, बट आपको मेजर परेशानी कभी नहीं आ सकती, क्योंकि शुक्र की स्थिति जीवन रेखा में इतनी स्मूथनेस, जीवन तो ऐसे अच्छा कट रहा है आपका। फिर आप देखो इनकी हथेली पर इनके चंद्रमा, चंद्रमा आपका अब काफ़ी अच्छा उभार है तो, लेकिन चंद्रमा को सपोर्ट करने वाले कोई लाइन नहीं है, साफ सुथरा चंद्रमा है, अपने काम के प्रति डेडिकेटेड रहते होंगे। अब आप मेजरमेंट कैसे करोगी कि किसकी चंद्रमा ज़्यादा अच्छा फल देगी? इनकी चंद्र को अगर आप ठीक से फील करो ना तो बहुत ज़्यादा गद्देदार फील नहीं होगी, उभार है नो डाउट, लेकिन थोड़ा आपको स्ट्रांग हार्ड फील होगा। इसमें क्या होता है ना कि ऐसे चंद्रमा वाले व्यक्ति अपने चीज़ के प्रति ज़्यादा कंसंट्रेट करते हैं और ऐसे लोग खुद जानते हैं कि मुझे मेहनत करना लाइफ में मेहनत करके आगे बढ़ना है। ऐसे लोग कभी सपने में या हवा में नहीं जीते, ऐसे लोग धरती पर रहना पसंद करते हैं, ऐसे लोग अच्छे इंसान होते हैं, कभी किसी का एक रुपया लेकर ऐसे लोग जी नहीं सकते। ये सबसे बड़ी मैं आपको बात बता रहा हूँ। फिर देखो चंद्र पे कुछ हल्की फुल्की सी लाइन डेवलप करिए, विशेष तो नहीं, तो फिर क्या है ना घर पे ही इनका होगा, लेकिन हाँ, घर से दूर अगर ये जाएंगे तो सक्सेस कर सकते हैं। कुकिंग का काम, फूडिंग का काम, साथ साथ इनके पानी से बनी हुई चीज़ों का काम और चंद्र आपके रियल आपके एक्सपोर्ट इंपोर्ट का कार्य, इन सब में इनको फ़ायदा होगा और अच्छे इंसान होते हैं। और सबसे बड़ी बात है ना कि ऐसे चंद्रमा वाले व्यक्ति और ऐसे साफ़ सुथरा वाले हथेली वाले व्यक्ति पर आप आंखें बंद करके ट्रस्ट कर सकते हैं, आपको कभी धोखा नहीं देंगे।
फिर देखो इनके हथेली पर केतु माउंट पर हल्का सा ये फैशनुमा आकृति बनता हुआ नजर आ लग अगर ये बनेगी तो आपको आकस्मिक धन लाभ कराएगी। फिलहाल है नहीं तो कोई चर्चा नहीं, भाग्य रेखा का ये ब्रांच हो गया, वो मैं आगे बता दूंगा आपको। फिर देखो शुक्र पे कोई लाइनें नहीं है, लेकिन हाँ, कुछ हल्की फुल्की फैमिली टेंशन की लाइनें हैं जो कि दिख रही है मुझे अच्छे अमाउंट में। फिर कुछ खड़ी लाइनें भी हैं जो कि समय समय पर पैसे इनके पास आ जाएंगे। और साफ़ सुथरा शुक्र है, और शुक्र में उभार हो जाए ना तो इंसान अपने जीवन में पैसे कमा ही लेता है। ये भी एक बहुत बड़ा सच मैं आपको बता रहा हूँ, इंसान अपने जीवन में पैसा कमा ही लेता है। और शुक्र में अच्छा खासा उभार है तो लग्जरी का सुख इनको मीडियम स्तर में मिल जाएगा, क्योंकि दो तीन खड़ी लाइनें हैं। मंगल ज़बरदस्त है इनका, तो हर एक नॉर्मल स्तर का अगर ये चाहें तो प्रॉपर्टी बना सकते हैं। फिलहाल कोई डेवलप नहीं कर रही है योग अभी, लेकिन निश्चिंत रहें, बत्तीस तैंतीस पैंतीस वर्षों के बाद भी डेवलपमेंट स्टेज में आती है आपकी मल्टीपल प्रॉपर्टी की योग। फिलहाल तो नहीं है, इस विषय पर चर्चा मैं करूँगा नहीं। और देखो इनके हथेली पर मैं बताऊँ तो चंद इनकी मंगल अच्छी अवस्था में है, एनर्जी वाइज स्वास्थ्य वाइज निसंदेह बहुत ही स्ट्रांग। और उसके बाद देखो तो जीवन रेखा कितनी स्ट्रांग, बहुत ज़बरदस्त। आयु में कोई कहीं संदेह वाली बात नहीं है, दीर्घायु, दीर्घायु योग एकदम शत प्रतिशत आ रही है। साथ साथ कुछ यात्राएं की लाइन बनी हुई है, जीवन में यात्राएं रह सकती हैं। अब देखो इनकी माइंड रेखा, इनकी माइंड रेखा आगे एक्सटेंड करी, लेकिन इनकी माइंड रेखा यहीं तक आई, यहाँ पर वाली भी स्ट्रेंथ नहीं हुई, तो दिमाग के बहुत तेज़, हर एक कष्ट को सह लेंगे, बर्दाश्त कर लेंगे, इसमें कहीं कोई परेशानी वाली बात नहीं है। और माइंड और हार्ट लाइन ज़बरदस्त, हार्ट लाइन शनि तक गई तो पैसे कमाने की इनकी टेंडेंसी रहेगी, नहीं मैं पैसे कमाऊँ, मैं लाइफ में कुछ करूँ। और सबसे बड़ी बात है बैलेंस एंड डिस्टेंस कितनी ली हुई, तो बैलेंस पर्सनैलिटी के ऐसे लोग होते हैं, ऐसे लोग कभी कोई फालतू काम पसंद नहीं करते और हमेशा बैलेंस रहते हैं, हमेशा बैलेंस्ड रहते हैं। फिर देखो इनके हथेली पे भाग्य रेखा, तो स्टार्टिंग फेज में भाग्य रेखा मिसिंग थी, दिक्कत हो रही थी। फिर इनके तकरीबन पच्चीसवें वर्ष इनकी भाग्य रेखा एक्टिवेट है, यहाँ पर से आ रही है लेकिन कोई विशेष स्ट्रेंथ नहीं है। पच्चीसवें से लेकर फिर कंटिन्यू बेसिस पे इनकी भाग्य रेखा का साथ है तकरीबन पचपन में तक, और आगे ये डेवलप भी करेगी। अगर इन फ्यूचर आपके हथेली पर यहाँ पर कुछ ऐसे योग बनते हैं तो फिर ये मल्टीपल प्रॉपर्टी के होंगे, लेकिन अभी ये है नहीं, मैं आपको बता देता हूँ, देखते रहना। अब इनकी जीवन रेखा स्मूथ है और जीवन रेखा पर ये तकरीबन इनके चौबीसवें में कोई प्रगति थी, ये तकरीबन फिर तकरीबन मान के चल लो आप इनकी तीसवें साल में कोई प्रगति का योग डेवलप कर रहे हैं। बाद बाकी एक मनी ट्रायंगल का फॉर्मेशन कर रही है, लेकिन ये मनी ट्रायंगल प्रॉपर हुई नहीं क्योंकि यहाँ से अटैचमेंट नहीं है, यहाँ से एक हल्की अटैच होती हुई रेखा दिख रही है। अगर ये स्ट्रेंथ वाली बनती है तो ये आप मीडियम स्तर का पैसा अपने जीवन में ज़रूर कमा लोगे, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो ये था। और इनकी सबसे बड़ी बात कहना है, इनकी हथेली बहुत साफ़ सुथरा है। अब सब साफ़ सुथरा हथेली हो ना तो फिर इंसान के जीवन स्मूथ चलती है। एक समय आएगा आप देखना, हल्की सी एक राहु लाइन का कट था तकरीबन आपके अट्ठाईसवें वर्ष में, थोड़ी बहुत समस्या अट्ठाईसवें वर्ष में आप झेल पा रहे होगे, लेकिन बाद में आप देखना, यहाँ पर से देखो तो बाद में अगर आप देखना कुछ दिन के बाद आपकी जीवन एकदम स्मूथ हो जाएगी, एक कंफर्टेबल इनकम बन जाएगा और इतना कमाओगे ना कि अपने घर को चला पाओ। ये वाली स्थिति मैं आपकी हथेली पर देख पा रहा हूँ। कोई बहुत विशेष उछाल नहीं है आपके जीवन में। आगे चलकर डेवलप करती है तो उसकी कोई भी ये नहीं है, करती है कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत से लोगों के की है। घरों में स्ट्रेंथ है, कंफर्टेबल इनकम रहेगा, जीवन स्मूथ में बीतेगा आपका, और जितना कमाओगे उतना खाओगे, खुश रहोगे, स्वास्थ्य के धनी हो, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा आपका। तो ये था इनका हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से परामर्श लेना चाहते हो तो हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।